सप्ताह के हर दिन सातों दिन अलग-अलग देवी देवता को समर्पित है। इसी करे में शनिवार के दिन भगवान शनीदेव का पूजन किया जाता है। शनीदेव न्याय के देवता कहलाते हैं। वा लोगों को कर्मों के अनुसान फल प्रदान करते हैं। अगर किसी व्यक्ति पर शनिदेव की बुरी नजर पढ़ जाए तो उसे कई कश्टों का सामना करना पड़ता है। शनिदेव की कृपा से व्यक्ति जीवन में खूब तरक्की और सफलता हासिल करता है। साथ ही शनी पीडा से राहत मिलती है। इसके अलावा शनिदेव की कृपा से सभी मनोकामनाओं की पूर्ती होती है। जो व्यक्ति शनी की महादशा या शनी दोश से परेशान है, तो उसे शनिवार के दिन कुछ विशेश उपाय करने चाहिए। आईए जानते हैं, शनिवार के दिन कौन से उपाय अपनाने से आपको लाप मिलेगा। मान्यता के अनुसार, शास्त्रों में शनिवार का संबंध न्याय के देवता शनी देव से माना गया है। गौर्दलब है कि शनी के नाराज होने अप्रसन्न होने पर वह राजा को रंक बना सकते हैं, लेकिन प्रसन्न होने पर आशिरवाद देते हैं। यहां शनी देव को प्रसन्न करने और आर्थिक परेशानियों को कम करने के कुछ उपाय दिये गए हैं। अदार्ती मामलों के समाधान के लिए ग्यारा पीपल के पत्तों की माला बना कर, किसी मंदिर में शनीदेव को हुखु श्री हरी शन शनैश्चराय नमा मंत्र का जाब करते हुए चढ़ाए। बिजनेस में प्रोगेस के लिए पीपल के पेड़ की साथ बार परिक्रमा करें, कच्चा सूप का धागा बांदें और शनीदेव का ध्यान करें। नौकरी पाने और आय बढ़ाने के लिए महते पानी में शन शनैश्चराय नम मंत्र का जाब करते हुए काला कोईला प्रवाहित करें। सुक्सम्रद्धी के लिए पुष्ट नक्षत्र में पीपल के पेड़ पर चीनी युक्त जल चढ़ाएं और रहरी श्री शनैश्चराय नम मंत्र का जाब करें। शनीदेव को प्रसंद करने और जीवन की परेशानियां दूर करने के लिए कौँ को रोटी खिलाएं। शनी के प्रभाव और कर्ज की समस्या को कम करने के लिए शनी देव का वाहन माने जाने वाले काले कुटों को रोटी या बिस्कुट खिलाएं। शनीवार के दिन पीपल के पेड़ के पास काले कपड़े में तिल बांध कर और पीपल की जड में जल चड़ा कर अपने वैवाहिक जीवन को भैतर बनाएं। साड़े साती धहिया या शनी दोश से बचाव के लिए शनीवार को शनी रक्षा स्तोत्र का पाठ करें। किसी भिखारी को तेल से बनी वस्तुएं दे। इन दिन गुगुल धूब जलाएं और शनीवार को काली उड़त का दान करें। शनीवार के दिन सुन्दरकान का पाठ करने से लाबकारी फल मिलता है। शनीवार के दिन गोरज बुहूर्त में चीन्टियों को तिल खिलाएं। बोजपत्र पर रक्त चंदन से वी लिखकर शनीवार की रात्री में पूजन करने से विद्या और बुद्धी की प्राप्ती होती है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।